नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ये है मेरी दोस्त प्रणवी।
नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब?
प्रणवी, क्या आप मुझे बता सकते हो मेरे इन दो हाथों में कितनी फिंगर्स हैं?
जी हाँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस।
बिल्कुल सही, ये है दस का समूह। तो आज हम पढ़ने वाले हैं दस का समूह।
दस का समूह।
प्रणवी, क्या तुम्हें स्क्रीन पर ये चित्र नजर आ रहे हैं?
जी हाँ।
क्या तुम बता सकती हो ये किसका चित्र है?
बिंदु वाला कीड़ा।
बिल्कुल सही। क्या आपने कभी इसके बिंदु गिने हैं?
नहीं।
तो चलो आज हम इन्हें गिनते हैं। पहले चित्र में कीड़े पर कितने बिंदु हैं?
एक, दो, तीन, चार। चार।
बढ़िया। और दूसरे चित्र में?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः।
बहुत बढ़िया। अब बाकी के चित्र में बिंदु कौन गिनेगा?
हमारे दोस्त।
प्रणवी, मैं तुम्हारे लिए एक खेल लाई हूँ, खेलोगी?
जी हाँ।
तो बताओ ये कितने बटनों का समूह है?
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच।
और इस समूह में कितने बटन हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच।
इस वाले समूह में?
एक, दो, तीन। तीन।
बिल्कुल सही। अब बाकी के समूह के बटन कौन गिनेगा?
हमारे दोस्त।
इसी तरह आप इमली के बीज, पत्थर, कंकड़ और बिंदियों से अलग-अलग पैटर्न बनाकर उन्हें गिन सकते हैं। प्रणवी देखो, ये लाल बिंदी वाला चूहा क्या लेके आया है?
लाल और पीली बिंदी लाया है।
क्या तुम्हें इन बिंदियों में कोई अंतर दिखाई दे रहा है?
जी हाँ, लाल बिंदिया एक आकार में है, पीली बिंदिया फैली हुई है।
तो चलो हम ये लाल बिंदियां गिनते हैं। इसमें कितनी बिंदियां हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच।
और इस वाले में?
एक, दो, तीन। तीन।
बिल्कुल सही। और इस वाले में?
एक, दो, तीन, चार। चार।
तो हमारी संख्या क्या बनी?
पाँच, तीन, चार।
पाँच, तीन, चार। प्रणवी, क्या आपने ऐसी बिंदियां कहीं और देखी हैं?
हाँ,
कहाँ?
डाइस में।
तो क्यों ना हम डाइस से खेलें?
जी हाँ।
तुम अपनी पसंद का एक रंग चुनो।
हरा।
मैं चुनती हूँ पीला। अब हम एक एक करके पासा फेंकेंगे और जो संख्या आएगी उस संख्या में अपना रंग भर देंगे। स्क्रीन पर एक टेबल दी गई है जिसमें सारी संख्या लिखी है। जिसका रंग ज्यादा भर जाएगा वो जीत जाएगा। मैं शुरू करती हूँ।
मेरा आया पाँच। मैं पाँच में पीला रंग भरूँगी।
मेरी बारी। मेरा आया चार, अब मैं चार में हरा रंग भरूँगी।
अच्छा। मेरा आया तीन। अब मैं तीन में पीला रंग भरूँगी।
अब मेरी बारी। मेरा आया दो, अब मैं दो में हरा रंग भरूँगी।
एक और बारी खेलें।
जी हाँ।
मेरा आया दो। अब मैं दो में पीला रंग भरूँगी।
अब मेरी बारी। मेरा आया पाँच, अब मैं पाँच में हरा रंग भरूँगी।
बहुत अच्छे। मज़ा आया प्रणवी।
हाँ।
इसी तरह से आप घर में या स्कूल में फ्री पीरियड में अपने दोस्तों के साथ ये खेल खेल सकते हैं और देखिए कौन जीतता है। प्रणवी, क्या तुम कहानी सुनना चाहोगी?
हाँ, कहानी मेरे को बहुत पसंद है।
तो ये कहानी है टूटते बटन। गोला बंदर अपनी पसंद की चार बटन वाली कमीज पहन के केले के बाग में गया। उसे केले खाना बहुत पसंद था। उसने खूब सारे केले खाए।
केले खाए।
सोचो, खूब सारे केले खाने के बाद क्या हुआ होगा?
उसका एक बटन टूट के नीचे गिर गया।
लेकिन उसने केले खाना नहीं छोड़े, जिस कारण उसकी कमीज के बटन एक एक करके
टूटते गए।
तो आया मज़ा कहानी से।
हाँ।
तो प्रणवी, अब चित्र देख के बताओ कहानी में क्या हुआ होगा। पहले चित्र में बताओ क्या दिख रहा है?
बंदर केले लेके जा रहा है।
उसकी कमीज में कितने बटन हैं?
चार।
दूसरे चित्र में क्या हुआ?
उसने केले खाए, उसका एक बटन टूट गया।
अब कितने बटन बचे?
तीन।
और तीसरे चित्र में?
उसने और केले खाए, उसका एक और बटन टूट गया।
और अब कितने बटन बचे?
दो।
अब अगले चित्र में क्या हुआ?
उसने और केले खाए, उसका एक और बटन टूट गया।
और अब कितने बटन बचे?
एक।
और अंतिम चित्र में?
उसने और केले उसका एक और बटन टूट गया।
और अब कितने बटन बचे?
शून्य।
बहुत खूब प्रणवी, आपने बहुत अच्छा किया। क्या तुम अब एक और चित्र देखोगी?
जी हाँ।
ये देखो, बताओ इस डाल पर कितनी चिड़िया बैठी है?
एक, दो, तीन। तीन।
और इस दूसरे चित्र में क्या हुआ होगा?
एक चिड़िया उड़ गई, रह गई दो।
बिल्कुल सही। और तीसरे चित्र में?
एक और चिड़िया उड़ गई, रह गई एक।
और इस अंतिम चित्र में?
वो भी उड़ गई, रह गई शून्य।
बहुत ही बढ़िया। क्या आपको शून्य लिखना आता है?
जी हाँ।
तो चलिए हमारे साथ बनाइए शून्य और हाथ को इस तरह से घुमाइए।
इस तरह से घुमाइए।
प्रणवी, अब जरा सोचो और बताओ, आपको रात में कितने सूरज दिखते हैं?
एक भी नहीं।
यानी कि शून्य।
शून्य।
दूसरा सवाल हमारे दोस्तों के लिए, दोपहर में आपको कितने चांद दिखाई देते हैं? तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। पढ़ते रहें, खेलते रहें और बढ़ते रहें। Bye bye.
Bye bye.